स्टार प्लस के सीरियल Jhanak में Jhanak ने खा ली है नींद की गोलियां, जिसके चलते Jhanak जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही है। ऐसे में जैसे तैसे कर अनिरुद्ध उसे अस्पताल तो ले आया है, लेकिन वो बेहद ही बेचैन है और परेशान भी, क्योंकि उसे लगता है कि ये सब उसी की वजह से हुआ है। वो जब भी Jhanak के लिए अच्छा करने जाता है उसके साथ बुरा ही हो जाता है और घर वाले भी Jhanak से नफरत करते हैं और इन्हीं सब के कारण Jhanak को ये कदम उठाना पड़ा।
देखिए, जैसे कि आप अभी तक देख पा रहे हैं कि घर में Jhanak को लेके बहुत टेंशन बनी हुई है, बहुत सारी चीज़ें जिससे वो अभी गुज़र रही है, तो वो टेंशन नहीं हैंडल कर पा रही है और वो एक ऐसा स्टेप उठा लेती है कि जिस वजह से घर में भी सब लोग बहुत टेंशन में आ जाते हैं और उसे हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है। वो हाँ, बहुत बड़े ख़तरे से गुज़र रही है। तो देखते हैं कि अभी कब डॉक्टर्स आते हैं और हमें क्या उसके बारे में ख़बर देते हैं। हम लोग यहाँ अभी हॉस्पिटल में है और घर में अलग परेशानी चल रही है, बहुत सारा टेंशन है, पता नहीं आगे क्या हो सकता है, क्योंकि इससे ज़्यादा तो कुछ बता भी नहीं पाएंगे। आप उसके लिए आपको Jhanak देखना होगा। और जब आ, हर बार की तरह अनी उसे बचाने के लिए बहुत सारा झूठ घर में बोलता है, जबकि आ, हमारे जो शुभ, हमारे जो जेठ जी दिखाए हैं मेजो ठाकुर को, वो देख लेते हैं Jhanak और आ, जो आ, छोटन है उनको, तो उन्हें कुछ लगता है कि there is something fishy in between them. तो उसे फाइंड आउट करने के लिए Jhanak को बहुत सारा घर में जो है बहुत ताने पड़ते हैं, बहुत दुखी होती है और वो इन सब चीज़ों से इतना थक चुकी है। Then गुरुजी वो जिस तरीके से उसे अंडर एस्टिमेट करते हैं, उसकी इंसल्ट करते हैं, ये सारा स्ट्रेस वो एक साथ नहीं झेल सकती। ना वो घर से निकल पा रही है, ना वो श्रीनगर जा पा रही है, ना वो अपनी लाइफ को लेके कोई डिसीजंस ले पा रही है। और साइड बाय साइड वो ये भी सोचती है कि उसकी वजह से शायद अनी भी बहुत परेशानी में आ चुका है और इसी सब टेंशन में वो बहुत सारी गोलियां खा लेती है। वो पूरी कोशिश करती है कि उसकी लाइफ वो वहीं पे एंड कर दे, क्योंकि उसे दूसरा कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है। उसी के लिए उसको हॉस्पिटलाइज भी किया गया है। Now let's see आगे। उसने अब तक जो कुछ भी किया वो Jhanak की हेल्प करने के लिए किया। वो चाहता था कि उसके लिए कुछ अच्छा हो जाए। He knows कि वो एक बहुत अच्छी डांसर है, वो कुछ अच्छा कर सकती है लाइफ में, और उसके साथ में अभी उसकी माँ भी नहीं है, वो अकेली है। वो चाहता था तो वो इसलिए उसने सब कुछ किया। उसने अपनी फैमिली में उसको लेके आया कि शायद वो उसको एक अच्छी ज़िंदगी दे सके, उसके लिए कुछ कर सके। लेकिन हर बार वो जब भी कुछ अच्छा करने जाता है, अल्टीमेटली Jhanak को उससे परेशानी हो रही है। और Jhanak भी ये चीज़ समझती है, लेकिन अनी को बिल्कुल ऐसा कोई भरोसा नहीं था कि वो ऐसा कोई स्टेप उठाएगी। तो वो बहुत ज़्यादा टेंशन में है कि उसने ऐसा नहीं करना चाहिए था। ये एक तरीके से अनी के लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग था। अनी तो ये भी सोचता है कि फिर इससे अच्छा तो तुम चली जाती, शायद अगर श्रीनगर चली जाती तो तुम अपना जान देने की कोशिश तो नहीं करती एटलीस्ट। तो ये सोचकर वो बहुत ज़्यादा शौक है। और फैमिली वालों को भी ऐसा नहीं लगा था कि ऐसा कोई स्टेप उठाएगी, क्योंकि बार बार बोलती ही है, उसे ताने तो मिलते ही है। तो उन्होंने ये नहीं सोचा था कि वो ऐसा कोई कदम उठाएगी और वो अपनी जान देने की कोशिश करेगी।
देखिए, हम तो लेकर आते हैं आपके लिए ट्वेंटी फोर सेवन एंटरटेनमेंट और आपको रखते हैं अप टू डेट। तो अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आया है, आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें। और हाँ, अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं ना, तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नाम तो आप सब जानते ही हैं, saas bahu aur betiyaan.